पीडिता को पुलिस द्वारा आधी रात में फोन करके किया जा रहा टॉर्चर योगी सरकार में दरदर की ठोकरे खा रही महिला को नहीं मिल रहा इंसाफ जी हां आपने सही सुना हम बात कर रहे हैं सीमा की जिसके विवेक के साथ प्रेम संबंद थी जो की प्रेम संबंद के चलते ही सीमा को शादी का जहांसा देता रहा और उसके साथ शारिरिक संबंद बनाता रहा लेकिन आज तक उसने पीडिता के साथ विवाह नहीं किया पीडिता की तहरीर पर लगबग एक माहपूर ठाना सिविल लाइन में मुकदमा दर्ज तर लिया है लेकिन पीडिता का कहना है कि उसको ना तो कोई मुकदमे की कौपी दी गई है और ना ही आरोपी की गिरफतारी हो रही है इस मामले में पुलिस के आला अधिकारी कैमरे के सा हो रही है डिप्रेशन में आ रही है हम बात कर रहे हैं सीमा की जिसके अमरोहा निवासी लेखपाल विवेग के साथ प्रेम संबंद थे और इसी के चलते विवेग ने सीमा को आए दिन मुरादाबाद बुलाया और ठोटलों में लेकर गया जहां उसके साथ शारेरिक संबं इस से म्याय की गोहार लगाई और लेखपाल के खलाफ मुकदमा दर्ज कराया लेकिन पुलिस के द्वारा सिर्फ काग्जों में मुकदमा दर्ज हुआ है उसकी कारवाही कोई नहीं की गई विवेग को बिलाया गया और ना ही पूछताच की गई और ना ही अरेस्ट किया ज विवेग ने मुझे अपने घर लाया लेकिन शादी फिर भी नहीं की और बाद में मेरे साथ मार्पी की और मुझे घर से बाहर निगाल दिया सुनने में आ रहा है कि विवेग ने किसी और से कोट मेरिज कर ली है मैं अब दरदर की ठोकरे खा रही हूँ मुझे नयाई चाह कि विवेग कुमार जो जीला अमरोहा तैसिल हसनपूर में मलेक पाला है और इनके पिता जीला जीत प्रसाद 24 वी वाईनी पीएसी जीला मुरादाबाद 24 बटालियों में रहते हैं नो इनके पिता 24 वी वाईनी पीएसी में कुब के पत्पे तायना आप है इन्हों शनके बीडा खिमार जीली वातों में और इनुह ने साधी का सांथ लेके चानतों में है और हुझने कोट मेरिज भी करेंगे साधी कई और साधी का जहां सा देखे उन्होंने सारे काम किये और इसके बाद फिर इन्होंने साधी से इंकार कर दिया। मैंने कोतवाली घोसी में इसकी कमप्लेंड की तो पुलीस वालोंने इन्हें गिरफतार किया और रात भर लुक अप में रखा। नौकरी खोने के डर से इन्होंने मेर साथ समझाता करके मुझे मुरादाबाद लेके आए कि ये मुरादाबाद लाकरके मेर साधी करेंगे और मुझे अपने साथ रखेंगे यहां लाने के बाद इन्होंने मुझे एक पत्नी की तरह मुझे अपने साथ रखा साधी नहीं हुई थी, साधी इन्होंने का था साधी करेंगे, साधी करेंगे, जी नहीं, जी नहीं, जी आ, इन्होंने पती पत्नी की तरह रखा, पती पत्नी की तरह रखा, मेरे साथ तपुच किया, इसके बाद प्रागनेंट भी हुई, प्रागनेंट होने के बाद इन्हों ऑप मैं गर-दर की ठोकरें खा रही हूं यहां-वाः मैं घर से भी बेदाखल हूं घर से भी मेरा कोई वास्ता निया घर से निकालिी हुई हूँ मेरा रहने का भी कोई ठीकाना निlles पोट महरेसे अफ महां एडी जी साब कर तीन बार बार ऐ tack दिया दो बार आदेश हुए लेकिन फिर दरज होंने कि onboard तीसरी बार में इंहोंने फिर लिखी को लीणको फिर नाज समी में तीसरी नहां कि गंकता कि फोन आतेते Sarah सब्सक्राइब और वीवेट की गिरवतारी आज तक नहीं हुई जब भी मैंने थाने के पचासो चक्कर लगा है लेकिन हर बार जो वीवेट चक है दरोगा ये मुझे बातों को घुमा फिर आके मुझे वापस लोटा देते हैं कभी फोन करके बुलाते हैं कि तुम्हारा बयान लेना है आजाओ तो सुबह दस वजे से लेके तीन वजे तक मुझे बठा के रखते हैं फिर वसी मैं चली जाती हूं कोई बयान भी नहीं लेते हैं अब कभी बुलाते हैं बयान के लिए बयान बदलने के लिए दबाव डालते हैं कि बयान अपना बदलो तुम कहो की तुम्हाद आठा ने लेके था जब मैंधनपुर में नहीं थी तो मैं क्यों हसनपुर का नाम लो और मेने फ्होन का क्या दिखां कि तुम्हारी CDR में LOK nada मेरे फोन का इस्तमाल की यह लिए तो छोव कहां से आटेकिव ponieważ कि पूशे सब्सक्राइण को पैस तो किसी भी माईला का फोन आया नहीं किसी माईला पॉलिस का और क्यूंकि मैं खुद एक अकेली लड़की हूँ मेरा पस रिप आखरी राजता है या तो ना आधमात्या कर लो मेरा वैसे भी सब कुछ बरबाद हो चुका है आधमात्या करने की सिवाह मेरा पस कोई और आखरी ओप्सन नहीं है आखरी ओप्सन यही है इनके पिता जिला जीत प्रशाद और विवेक गुमार जहां पुलिस भी पूरी की पूरी भागीदार होगी क्योंकि पुलिस ने अगर अपनी जुटी नहीं भाई होती यहां सही तरीके से काम किया होता तो मेरी पूरी लाइफ इतनी जो बरबाद में हुए होती जैसा मैंने जैसा कि खुद धरोगा ने खुदी बोला है कि लड़की के तो साधी हो चुकी है कर दर्ज हुई है तो यह लेकपाल विवेक पुमार यह अपनी सर्विस कैसे कर रहे हैं आज तक बरकात क्यों नहीं हुए इनको इनके ओपर किसी तरह की कोई कारवाई क्यों नहीं की गई मेरे पास पूरे सबूत हैं यह सबूत मैंने सबको दिखाए हैं इसके बावजूर क्यों नहीं किसी तरह का कोई आक्शन क्यों नहीं किसी ने लिए